आगे के पार्ट्स है ये, ऊपर का बेल्ट पार्ट, नीचे की क्रॉस पट्टी, बैक साइड पार्ट्स, इसके बाद ये बाजू है दोनों कटी हुई, और इसके बाद ये है हुक और आई की पट्टी, ये है आई की, ये हुक की, और ये है नेक लाइन के लिए। आप नेक लाइन चाहे तो डायरेक्टली फोल्ड कर सकते हैं और चाहे तो पट्टी लगा सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये वाले पार्ट्स लेंगे और इनको आपको ऐसे करना है। ये देखिए, एक पार्ट्स लेंगे हम इस तरह से और इसके ऊपर हमें पार्ट्स को ऐसे रख के पहले कच्ची सिलाई निकालनी है। इसको कच्चा स्टिच करना है चार तरफ से, उसके बाद एक दो तीन चार टक्स लगाने हैं। तो पहले दोनों पार्ट्स को कच्चा करेंगे, फिर ये टक्स लगाएंगे। देख सकते हैं मैंने इसको कच्चा कर लिया, ये सिलाई, ये सिलाई, ऊपर की सिलाई, साइड्स की और ये वाली सिलाई मैंने कर दी है। और नीचे से जो क्रॉस पट्टी है उसको मैंने नीचे से एक सिलाई कर दी है। तो क्रॉस पट्टी को इस तरह से कच्चा तैयार कर लिया है। तो चलिए अब टक्स लगाना स्टार्ट करते हैं। टक्स के ऊपर आपको देखिए आपका जो लाइनिंग का पार्ट्स बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। इस तरह से आप देखिए ये जो टक्स होते हैं इनको आपको इस तरह से एक कच्ची सिलाई लगा देनी है। इससे क्या होता है कि ये पार्ट्स आपका नीचे वाले पार्ट्स के साथ अटैच हो जाता है। अब आप जब टक्स लगाएंगे तो अलग-अलग नहीं होंगे, पार्ट्स एक साथ अटैच रहेंगे। तो मैंने इसके भी ये चारों सिलाइयाँ लगा ली हैं और इसके भी ये चारों सिलाइयाँ पहले लगा ली हैं। अब हम फर्स्ट में ये टक्स स्टार्ट करते हैं।
तो ये होती है सबसे पहली और मेन टिक्स। और सबसे पहले आपको इसी टक्स को लगाना चाहिए। इसके बाद में आप दूसरी टक्स लगाएंगे, वो होगी आपकी नेक लाइन यानी हुक पट्टी और आई की पट्टी की तरफ जो हमारी छोटी टक्स लगती है वो, ये आपकी होगी सेकेंड टक्स। तो दोनों पार्ट्स आपको इस तरह से एक साथ चलाने हैं ताकि आपके बराबर में टक्स लगे और आपके पार्ट्स आमने सामने के तैयार हो जाएं। अब हम तीसरी टक्स मार्जिन साइड की लाइन में लगाएंगे। तो आप देख सकते हो तीसरी टक्स, टक्स के लिए पहले वो कच्ची सिलाई लगा लेते हैं तो उससे बेनिफिट्स ये होता है कि आपका मेन फैब्रिक और लाइनिंग का पार्ट्स एक साथ जुड़ा रहता है, वो अलग-अलग छिटकते नहीं हैं। तो ये मैंने तीसरी टक्स दोनों पार्ट्स पे लगा दी है।
और इसी तरह से जो हमारी आर्मोल साइड की चौथी और लास्ट टक्स होती है उसको हम लगा लेंगे। तो ये होता है आपका बेल्ट पार्ट ब्लाउज की सिलाई का सबसे बेल्ट पार्ट का तरीका। ये बहुत ही परफेक्ट तरीका है और इससे आपका जो ऊपर का पार्ट है बहुत ही अच्छा बनेगा, एकदम परफेक्ट बनेगा।
तो ये हमारी बेल्ट पार्ट जो है वो तैयार हो गया है। अब मैं आपको इसके साथ नीचे की क्रॉस पट्टी, देखिए आपको एक पार्ट्स लेना है इस तरह से और ये लेनी है क्रॉस पट्टी। क्रॉस पट्टी को मैंने लाइनिंग के साथ नीचे से अटैच कर दिया है और अब इस तरह से एक फीट के यानी आधा इंच के अकॉर्डिंग आपको सिलाई लेनी है। ध्यान रखना सिलाई का मार्जिन आधा इंच यानी जो आप फिट देख रहे हो एक फीट के अकॉर्डिंग कम से कम होना चाहिए, नहीं तो आपका ब्लाउज का जो सिलाई है वो खुल सकता है। इसका आपको खास तौर से ध्यान रखना है जब आप सिलाई कर रहे हो तो। ये सिलाई मेन होती है, इस सिलाई पे दबाव पड़ता है तो आपको देख सकते हैं आप मैंने कितनी जो लगभग आधा इंच से थोड़ी ज़्यादा ही सिलाई मार्जिन रखा है। और अब हम इसको देखिए गुम सिलाई करने के लिए इस तरह से अंदर की ओर फोल्ड कर देंगे ऊपर के पार्ट को और फिर लाइनिंग के साथ लाइनिंग की स्टिचिंग कर देंगे। तो लाइनिंग वाले पार्ट्स को लाइनिंग के साथ में स्टिचिंग करेंगे, ऊपर वाले पार्ट्स को ऊपर वाले के साथ में सिलाई कर देंगे। तो इस तरह से आपकी ये गुम सिलाई हो जाएगी। दोनों पार्ट्स के इसी तरह से गुम सिलाई करें, फिर आप इसकी आयरन कर लें और आगे के दोनों आपके पार्ट्स तैयार हो जाएंगे। तो अंदर की ओर फोल्ड करें और ऐसे आपको एक सिलाई लगानी है बस। इस तरह से सिलाई करने से जब आप ओपन करेंगे तो ये जो सिलाई है जो अंडर पैकिंग हो जाएगी और ये दबाव पड़ने पर भी आपकी खुलेगी नहीं। अब हम इसको ऑन करेंगे और हुक और आई की पट्टी लगाएंगे। तो आपको एक पार्ट पे हुक की पट्टी लगाना है और एक पार्ट पे ये आई की पट्टी। एक सिलाई लगाने के बाद ऐसे फोल्ड करना है और फिर ऊपर की साइड से आपको इसको सिलाई लगा देना है। तो ये हो गई हमारी आई की पट्टी। नीचे के पार्ट्स को इस तरह से फोल्ड करेंगे और बराबर में सील देंगे। तो आप देख सकते हो मैंने आई की पट्टी को तैयार कर लिया। ये थोड़ा सा यहाँ पे हार्ड इसलिए हो जाता है क्योंकि ये कपड़ा थोड़ा मोटा हो जाता है। और आई हुक की पट्टी के लिए आपको इस तरह से कॉटन का जो लाइनिंग का फैब्रिक होता है उसकी पट्टी लगाएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और अगर आप मशीन से हुक लगाना सीखना चाहते हैं तो नीचे मैं आपको लिंक दे रही हूँ। मशीन से यानी सिलाई मशीन से आपको सुई धागे की ज़रूरत नहीं होगी, सिलाई मशीन से भी आप हुक और आई बना सकते हैं। तो उसकी आपको नीचे वीडियो लिंक मिलेगी, उससे आप हुक और आई लगाना सीख सकते हैं। तो ये मैंने हुक की पट्टी भी तैयार कर ली है। इस पर एक पट्टी और लगती है और उसके बाद में मशीन से ही आप हुक लगा सकते हैं।
तो इस तरह से हमारे आगे के दोनों पार्ट्स कंप्लीट हुए। अब चलते हैं हम बैक साइड के पार्ट्स की ओर। तो बैक साइड के पार्ट्स को सबसे पहले आप पूरा कच्चा कर लें। कच्ची सिलाई लगाने के बाद आपको पीछे की दो डाट होती है उसको लगाना है। तो एक डाट मैंने लगा दी है और ये बैक साइड की दूसरी डाट मैं यहाँ पे कंप्लीट कर लेती हूँ। तो बैक साइड पार्ट्स में कुछ भी नहीं होता है, पहले दोनों पार्ट्स को जॉइंट करें यानी अटैच करें और उसके बाद में आपको ये दो डाट लगानी है। तो यहाँ पे मैंने दो डाट लगा दी है। अब हम शोल्डर पॉइंट को शोल्डर पॉइंट से जॉइंट करेंगे। तो इस तरह से डबल सिलाई से आपको शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं। तो मैंने आगे पीछे दोनों पार्ट्स के शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अब हम बाजू को अटैच करेंगे। बाजू लगाते समय आपको ध्यान रखना है, बाजू में आगे का पार्ट्स आगे की तरफ होना चाहिए और बैक साइड का बाजू का पार्ट्स बैक साइड की तरफ अटैच करना है। तो सेंटर पॉइंट पे सेंटर पॉइंट को रखेंगे और इस तरह से सिलाई स्टार्ट कर लेंगे। पार्ट्स को थोड़ा चेक करके रखना, नहीं तो क्या होता है कई बार लड़कियां जब सिलाई करती है, जो नए नए हमारे बिगनर्स होते हैं, वो आगे का पार्ट्स पीछे और पीछे का पार्ट्स आगे लगा देते हैं, उससे प्रॉब्लम हो जाती है। तो आप देख सकते हैं मैंने बाजू को, दोनों बाजू को स्टिच कर लिया है और इसकी मैंने डबल सिलाई लगाई है। सिलाई का मार्जिन आपको टोटल सिलाई में आधा इंच का रखना होता है। बाजू कंप्लीट करने के बाद आपको मार्जिन की सिलाई लगानी है। तो मार्जिन की एक सिलाई लगाने के बाद जितना भी आपका मार्जिन हो डेढ़ इंच का, नीचे तक इस तरह से पॉइंट लगा ले हल्का हल्का चौक की सहायता से और डायरेक्ट सिलाई कर दें। साइड में आप इंटरलॉक कर सकते हैं या फिर एक सिलाई और निकाल सकते हैं और बीच में भी आप एक से दो सिलाई निकालें ताकि जब भी आपको ब्लाउज टाइट हो जाए तो आप उसे खोल सकते हैं। तो मैंने दोनों साइड की मार्जिन की सिलाई है यहाँ पे पूरी कर दी है और अब हम अपनी ब्लाउज़ की नेक लाइन करेंगे। नेक लाइन के लिए देखिए मैंने लाइनिंग की पट्टी तैयार की हुई है। पट्टी को हल्का हल्का खींचते हुए आपको पूरी नेकलाइन पे एक सिलाई से लगा देना है। तो ये मैंने पूरी नेकलाइन पे एक सिलाई लगा दी है और अब एक्स्ट्रा पट्टी को कट करके आपको इस तरह से अंडर की ओर फोल्ड करके एक सिलाई और लगा देनी है। तो पहले आपको इस तरह से इसको फोल्ड करना है, फिर आपको इस पर तुरपाई लगा देनी है। तो ये मैंने तुरपाई वाली पट्टी यहाँ पे लगाई है, आप चाहे तो यहाँ पे पाइपिंग भी लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे तुरपाई करूँगी। तो दोस्तों कैसी लगी आज की हमारी वीडियो? हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें। Thank you.